हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
राजस्थान में कर्जदार किसानों की भूमि नहीं की जाएगी नीलाम, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने दिए आदेश। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने राजस्थान में कर्ज में डूबे किसानों की जमीनों की नीलामी रोकने के निर्देश दिए हैं। सीएम गहलोत ने इस संबंध में ट्वीट कर जानकारी साझा की है। गहलोत ने ट्वीट कर कहा कि प्रदेश में रिजर्व बैंक के नियंत्रण में आने वाले व्यावसायिक बैंकों द्वारा किसानों के ऋण न चुका पाने के कारण रोड़ा एक्ट के तहत भूमि कुर्की व नीलामी की कार्रवाई की जा रही है। राज्य सरकार ने अधिकारियों को इसे रोकने के निर्देश दिए हैं। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार ने सहकारी बैंकों के ऋण माफ किए हैं। भारत सरकार से आग्रह किया है कि कमर्शियल बैंकों से वन टाइम सेटलमेंट कर किसानों के ऋण माफ करें। राज्य सरकार भी इसमें हिस्सा वहन करने हेतु तैयार है। गहलोत ने कहा कि हमारी सरकार ने पाँच एकड़ तक कृषि भूमि वाले किसानों की जमीन नीलामी पर रोक का बिल विधानसभा में पास किया था, परंतु अभी तक राज्यपाल की अनुमति न मिल पाने के कारण ये कानून नहीं बन सका है। गहलोत ने कहा कि मुझे दुख है कि इस कानून के ना बनने के कारण ऐसी नौबत आई। मैं आशा करता हूं कि इस बिल को जल्द अनुमति मिलेगी, जिससे आगे ऐसी नीलामी की नौबत नहीं आएगी। राजस्थान में हाल ही में अलवर और दौसा में ऐसे दो मामले सामने आए हैं, जब कर्ज नहीं चुका पाने वाले किसानों की जमीनों को कुर्क करके नीलाम कर दिया गया। इससे बीजेपी कांग्रेस की अशोक गहलोत सरकार पर हमलावर हो गई। बीजेपी ने कांग्रेस पर वादा खिलाफी का आरोप लगाते हुए उसे घेरना शुरू कर दिया। बीजेपी ने कहा था कि कांग्रेस सरकार ने कर्ज माफी के नाम पर किसानों से छलावा किया है। हालांकि इस मसले को लेकर मचे राजनीतिक बवंडर के बाद अलवर और दौसा में कर्जदार किसानों के खेतों की नीलामी की प्रक्रिया को ही कैंसिल कर दिया गया है। वहीं अलवर में आज फिर ग्यारह किसानों की कुर्की का आदेश निकाला गया था, उसे भी अलवर जिला प्रशासन ने वापस ले लिया है। दौसा में किसान की नीलामी की गई जमीन के मामले को लेकर किसान नेता राकेश टिकैत भी बीती रात को वहां पहुंच गए थे। इससे मामला बढ़ता देखकर सरकार सतर्क हो गई। जागरूक टीवी की जयपुर से खास रिपोर्ट।